हेलो दोस्तों, जय माता दी। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज हम आपके लिए लाए हैं वैक्स की वीडियो। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको वैक्स करना सिखाएंगे। तो उसके लिए हमें चाहिए होगा वैक्स पट्टी, talcum powder, after waxing lotion, wax, water जिसमें हमारा हैंगी पड़ा हुआ है, ठीक है। इन चीज़ों की हमें जरूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले हमें लगा लेना है टेलकम पाउडर इस तरह से। जी हाँ दोस्तों, टेलकम पाउडर लगाना बहुत ज़रूरी है वैक्स में, ताकि जो हमारे हेयर्स होते हैं वो चिपके नहीं और ईजिली निकल सकें, ठीक है। इसलिए हमें लगा लेना है टेलकम पाउडर। किसी भी पार्ट पर जब हम वैक्स करते हैं तो सबसे पहले हम लगाते हैं टेलकम पाउडर। उसके बाद में हमारी वैक्स, तो वैक्स हमारी ना गर्म हो ना ठंडी हो, उस चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि हमारी वैक्स ज़्यादा गर्म नहीं होनी चाहिए। अगर हमारी वैक्स ज़्यादा गर्म होगी तो क्लाइंट जल सकता है, अगर ठंडी होगी तो वो हेयर्स नहीं निकालेगी, इसलिए मीडियम होनी चाहिए। तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि गर्म ना हो, पहले हमें चेक कर लेनी है फिर क्लाइंट पर लगानी है। और जब हम वैक्स पट्टी को यूज करेंगे तो उसको भी हमें देख लेना है कि जो गहराई वाला पार्ट होता है ना, उधर से ना लगा के जो कम गहराई वाला पार्ट होता है उधर से लगानी है, ताकि बाल इजीली निकल सके, ठीक है। इन चीज़ों का ध्यान रखना है। दूसरी बात, अगर जब हम वैक्स कर रहे हैं दोस्तों, तो वैक्स में जब हम ऊपर से स्टार्ट करते हैं तो हमारी ये जो हैंड होता है ना, इसकी जो हमारी खाल होती है वो थोड़ा सा ना बहुत ज़्यादा हैवी होती है, थोड़ी लटकी हुई होती है, तो उसको जब हम वैक्स की पट्टी खींचते हैं तो नीचे से उसे थोड़ा सा पकड़ लें, टाइट करना है, ताकि जब पट्टी खींचे तो उसमें दिक्कत ना हो, कोई रेडनेस ना हो, ठीक है, और बाल भी इजीली निकल सके, इसलिए हमें उसको थोड़ा सा स्ट्रेच कर लेना है इसी तरह से, ठीक है। इस तरह से स्ट्रेच करके अब फिर हमें लेना है इसी तरह से, ठीक है दोस्तों। और जिस पार्ट पर हमने पहले वैक्स कर दी है उस पर हमें दोबारा जरूर करनी है, ताकि कहीं अगर हमारा हेयर्स रह गया हो तो वह इजीली निकल सके। इस चीज़ का भी आपको विशेष ध्यान रखना है, ठीक है। अब हमने यहाँ पर दो बार कर दिए थे, अभी इजीली निकल गए, अब कोई भी हमें डाउट नहीं है कि कहीं बाल भी बचा होगा, ठीक है। इस तरह से अब हमें ऊपर से करते हुए अब नीचे की तरफ लाना है, तो अब इस तरह से हमें यहाँ पे स्पैचुला की मदद से वैक्स को लगा लेना है। इसी तरह से आपको वैक्स को लगाना है, कुछ नहीं, बहुत ईजिली होता है वैक्स करना, बस एक दो बार प्रैक्टिस की जरूरत होती है, आराम से सीख जाते हैं। और जिन जिन बातों का ध्यान मैंने बताया कि वैक्स गर्म ना हो, इस तरह लगानी है, बस इन चीज़ों का ध्यान रखो, आराम से निकल जाते हैं। और ये पट्टी हमारी इधर से गंदी हो चुकी थी, इसलिए हमने इसको फोल्ड कर लिया, फिर ऐसे लगाएंगे, ठीक है। इस तरह से हम करेंगे तो हमारी पट्टी वेस्ट भी नहीं जाएगी, आराम से हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से। और दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जब हम वैक्स करते हैं तो जिधर हमारे हेयर्स होते हैं उसके अपोजिट हमें डायरेक्शन में पट्टी को खींचना होता है, ठीक है। इस तरह का भी, इस चीज़ का भी ध्यान रखना कि जिधर हमारे हेयर्स होते हैं उधर हमें वैक्स लगा के उसके अपोजिट डायरेक्शन में हमें पट्टी को खींचना है, बस इतना। और पूरे पार्ट पर जहाँ भी हम वैक्स कर रहे हैं वो इसी तरह से खींचना होता है, चाहे पेट पर या कमर पर या पैरों में कहीं भी कर रहे हैं, इसी तरह से हमें पट्टी को खींचना होता है, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखना। अब देखो हमने यहाँ पे पहले कर चुके थे हम वैक्स, लेकिन हम दोबारा कर रहे हैं, ठीक है ना। दो बार करना बहुत जरूरी होता है। फिर है ना, दो बार करने से फायदा क्या होता है कि एक तो ना अनइवन स्किन जो है ना वो अच्छी होती है, रेड स्किन भी रिमूव होती है, प्लस उसके बाद अगर कहीं हेयर्स रह जाता है तो वो भी रिमूव हो जाता है, ठीक है ना, वो निकलता है इजीली। इसलिए दो बार करना बहुत जरूरी है। दो बार करने से क्या होता है कि हम बिल्कुल एकदम से अगर है ना, हमें फिर कोई डाउट ही रहता है कि यहाँ कुछ बाल बचा हुआ है या यहाँ है, इसलिए दो बार करना बहुत जरूरी होता है।
ठीक है दोस्तों, और वैक्स हमेशा हर किसी को करानी चाहिए, मैं तो यही एडवाइस दूंगी। और ब्राइडल को तो मोस्टली करानी ही चाहिए। कई ब्राइड क्या बोलती है कि नहीं हमें वैक्स नहीं करानी, पता नहीं क्यों ऐसा बोलती हैं, जबकि वैक्स कराना बहुत ज़रूरी है। वैक्स कराने से फ़ायदा क्या होता है कि हमारे हेयर्स तो निकलते ही हैं, ठीक है दोस्तों, हेयर्स निकलते हैं, लेकिन जो टैनिंग वगैरह होती है ना वो भी रिमूव होती है और काफ़ी अच्छे हो जाते हैं, एकदम शाइनिंग आ जाती है हाथों में। तो ज़रूर करवानी चाहिए, वैक्स करानी चाहिए, ताकि जो हमारी ब्राइड की तो मेहंदी भी लगती है तो ईजिली लग सके, वरना अगर हेयर्स होंगे तो वो ऊपर ऊपर मेहंदी हेयर्स में ही रह जाएगी। वैक्स कराना बहुत अच्छा है, ठीक है, और करवानी चाहिए, ठीक है। तो ब्राइड के लिए तो बहुत ज़रूरी होता है वैक्स कराना। इसी तरह से वैक्स कर लेनी है, हैंड को इस तरह से फोल्ड करा के और फिर इधर की साइड में इस तरह से इस पार्ट पर हमें वैक्स कर लेनी है। इधर भी हमें अपोजिट पूरे में ही जहाँ भी हम वैक्स कर रहे हैं बस अपोजिट डायरेक्शन में हमें पट्टी को खींचना है, ठीक है। और एक चीज़ हमें जब ऊपर से लेके चलनी है ना वैक्स, तो फिर ऊपर से ही एक साथ लेके इस तरह से चलेंगे, जब ऊपर से लेते हुए फिर नीचे आएंगे। ऐसा नहीं कि पहले हमने ऊपर कर दी फिर नीचे हाथ पे कर दी, उंगलियों पर, फिर हमने ऊपर कर दी, फिर हमने बीच में कर दी, कभी हमने पीछे कॉलबो पे कर दी, ऐसा नहीं है, है ना। एक हम जहाँ से हमने स्टार्ट करा है एक साइड से करते हुए फिर नीचे की साइड लाएंगे, इस तरह से एक साइड से करते हुए फ्री होते हुए तब आना है। ऐसे नहीं कि कभी कहीं पट्टी मार दी कभी कहीं मार दी, उससे क्या होगा दोस्तों कि हमारी वैक्स अच्छे से नहीं हो पाएगी, उसमें क्या बाल रहने का चांस रहता है, क्योंकि हमें खुद नहीं पता होता कि हमने वैक्स कहाँ कहाँ पे कर दी है, ठीक है, हमने यहाँ इस पार्ट पर करी या नहीं करी है। इसलिए ऊपर से चलिएगा एकदम स्टेप बाय स्टेप, आराम से इजीली वैक्स हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं है कैसी भी। और बिगनर्स इसी तरह से वैक्स करना सीख सकते हैं, घर पर भी जो लोग पार्लर नहीं जाते हैं वो भी आराम से सीख सकते हैं, एक दो बार प्रैक्टिस की जरूरत पड़ेगी उनको, आराम से कर लेंगे। मैं अपने पार्लर में भी इसी तरह से इजीली वैक्स करना सिखाती हूँ दोस्तों। I hope कि आपको भी मेरी ये वैक्स पसंद आ रही होगी, मेरे करने का तरीका पसंद आ रहा होगा। अगर ना पसंद आए या पसंद भी आए तब भी मुझे कमेंट ज़रूर करें दोस्तों, ठीक है ना, कि कैसा लगा मेरे लिए सिखाने का तरीका, ठीक है। और अगर अभी तक दोस्तों आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं भी अपनी वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन उसकी मिल जाए, ठीक है। देखिए अब इस तरह से ना हमें उंगलियों पर इस तरह से वैक्स कर लेनी है, इसी तरह से, है ना, उंगलियों पर यहाँ भी हम दोबारा करेंगे ताकि कहीं उंगलियों पर बहुत छोटे छोटे हेयर्स होते हैं वो रह ना जाए, ठीक है दोस्तों। इसी तरह से वैक्स का बस ये ध्यान रखना है कि गर्म गर्म ना हो, ये तो आपको विशेष ध्यान रखना है। बिगनर्स जो होते हैं उन लोगों को थोड़ा आइडिया नहीं हो पाता कि वैक्स कितनी गर्म है और वो गर्म लगा देते हैं, तो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होनी चाहिए, इससे हमारे क्लाइंट को परेशानी हो सकती है, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखना दोस्तों, ठीक है ना। इजीली, वरना इन चीज़ों का आप ध्यान रखोगे तो इजीली वैक्स हो जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। जिधर बाल होते हैं उसके अपोजिट डायरेक्शन में हमें वैक्स पट्टी को खींचना है, ठीक है। तो जब वैक्स पट्टी गंदी हो जाए इस तरह से तो हमें चेंज कर लेनी है।
बस इसी तरह से वैक्स करनी है, ठीक है ना। बहुत ईजी होता है। काफ़ी लोगों को बहुत टफ लगता है या काफ़ी लोग तो डरते भी हैं वैक्स कराने में, कहते हैं नहीं हमें नहीं करानी, हमें तो लगेगी। वैक्स ऐसा कुछ नहीं होता दोस्तों, आराम से हो जाती है, इतनी लगती भी नहीं है क्लाइंट के, अगर तुम्हें करने का तरीका सही से आता है तो। अब हमारी वैक्स हो चुकी है कंप्लीट, अब हम इसे कर लेंगे वॉश। जी हाँ दोस्तों, जो हमने ना हैंकी डाल रखा था वाटर में, हम उसको निचोड़ कर और हम इसको वॉश कर लेंगे, ठीक है, इसी तरह से। ये देखिए, जिससे क्या होता है वैक्स में थोड़ी चिपचिपाहट होती है तो वो रिमूव हो जाएगी, ठीक है ना। आराम से इसको इजीली इस तरह से हम वॉश कर लेंगे। बहुत आसानी से वैक्स करी भी जाती है और करवा भी सकता है क्लाइंट, इसमें कोई पेन नहीं होता है। बहुत लोग डरते हैं कि नहीं हम वैक्स नहीं करा रहे, इसी तरह से कर, वैक्स करनी है। अब हम इसके ऊपर लगा लेंगे, हैंड पे लगा लेंगे आफ्टर waxing लोशन। जी हाँ दोस्तों, उसे लगाना बहुत ज़रूरी होता है वैक्स करने के बाद में। उससे क्या होता है कि थोड़ा सा ना हमारे हैंड पे ना शाइनिंग भी आती है, प्लस अगर हमें लग रहा है कि कहीं रेशे वगैरह हो गए हैं या फिर है ना दाने निकलने का डर होता है तो वो भी नहीं होता है, इसलिए लगाना बहुत ज़रूरी होता है। आफ्टर waxing लोशन लगाना बहुत ज़रूरी होता है, चाहे हम, हम हाथ पे कर रहे हैं या पैर पर कर रहे हैं, कहीं भी किसी भी पार्ट पर कर रहे हैं, बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है ना। इस तरह से आफ्टर waxing लोशन तो हमें लगाना ही चाहिए, वो कोई भी कंपनी का हो सकता है, ठीक है दोस्तों। अगर आपके पास वो भी नहीं है ना तो आप कोल्ड क्रीम लगा सकते हो, अगर नहीं है, ख़त्म हो गया है आपके पास पार्लर में या कोई जो लोग घर पे करते हैं तो इस तरह से, लेकिन जल्दी लगाना ज़रूरी है, ठीक है ना, इस तरह से ना छोड़ें खाली। अब देखिए वैक्स हो चुकी है कंप्लीट, ये देखिए दोनों हैंड देखिए, ठीक है ना, देखो कितना फ़र्क आ गया, उधर देखो हैंड पर कितने बाल हैं और इधर देखिए इस तरह से दोस्तों। I hope कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है दोस्तों तो प्लीज़ शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ठीक है दोस्तों। ये देखिए, प्लीज़ मुझे ना कमेंट ज़रूर करिएगा कि कैसी लगी आपको, मेरे सिखाने का तरीका कैसा लगा, ठीक है दोस्तों, कैसी लगी वैक्स करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।